Friend our YouTube channel technician spot. दोस्तों Technician Spot पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें दोस्तों, क्योंकि मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs questions लाने वाला हूं आपके लिए। वो बुक बाइंडिंग्स के रहेंगे दोस्तों, और प्रिंटिंग की जितनी भी क्लासेस थी वो मैंने ऑलरेडी कवर अप कर दी हैं। और आपको जानकर बहुत ही खुशी होगी कि जो e-बुक्स थी, मैंने e-book निकाली थी आपके लिए पढ़ने के लिए printing technology की, उससे maximum number ऑफ क्वेश्चंस जो है वो एग्ज़ाम में फंस रहे हैं और आ भी रहे हैं। जो कैंडिडेट्स पढ़ के गए थे, जिनका BNP का एग्ज़ाम था 7 जून का, देखिए दोस्तों उनका एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा रहा है। 7 जनवरी का जो एग्ज़ाम था वो बहुत ही अच्छा रहा है। और उसके साथ साथ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि 50 क्वेश्चंस जो प्रिंटिंग या टेक्निकल्स आए थे बैंक नोट प्रेस में, BNP Dewas में, उसमें से 40 प्लस क्वेश्चंस जो थे वो e-book से आपके आए हैं। तो e-book बहुत ही अच्छी रहेगी, 40 प्लस क्वेश्चंस आपको देखने को मिल गए हैं। तो और बाकी वीडियोस से भी मेरे Technician Spot पर जाइए, वहाँ के वीडियोस से भी आपको बहुत सारे क्वेश्चंस कवर अप करने को मिले हैं। तो मैं प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस भी आपको लेके आऊँगा, उसकी वीडियोस भी मैं आपको अवेलेबल करा दूँगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, अभी मैं जो आपको ये वीडियो जो आपको करा रहा हूँ ये book binding के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आपको ध्यान से पूरा वीडियो देखना है, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में जो क्वेश्चंस बनेंगे वो बहुत ही सिंपल वे में बनेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे इस वीडियो से। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये पेपर जो है आपको वो बहुत कुछ देने वाला है। या आप ऐसे कह लीजिए कि अगर आप मेहनत करेंगे ना दोस्तों तो आपका भी एग्ज़ाम बहुत ही सिंपल वे में निकल सकता है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों। हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 तक। देखिए इसमें बहुत सारे क्वेश्चन थे जो अननेसेसरी थे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो उसको मैंने हटा दिया है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 8 से ही स्टार्ट करते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 8 जो है वो कह रहा है कि printing on both side of sheet with the tail becoming the lead edge for the second colour by turning the pile for the second pass through the press is referred as. तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो प्रिंट, जो बोथ साइड ऑफ जो प्रिंटिंग होती है, प्रिंटिंग होती बोथ साइड ऑफ सीट्स के, तो वहाँ पर जो लेड एज बनता है और सेकंड कलर जो turning of pile of the for the second pass through रहता है वो किससे रिलेटेड रहता है, यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे। तो देखिए ए ऑप्शन है work and turn, work and tumble, impression, signature या साइडवेज। तो ध्यान रखना दोस्तों यहाँ पर option number B is the right answer होगा, वर्क एंड टम्बल इम्पोजिशन। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्कोसिक Screening is otherwise known as. तो इसका दूसरा नाम क्या है ये यहाँ पर पूछ रहा है, तो ध्यान रखना है दोस्तों, इसका option number D is the right answer होगा। FM screening भी बोलते हैं इसको, स्केस्टिक स्क्रीनिंग को। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है in layout two or more connected letters on a same type body is known as. कह रहा है कि इन लेआउट में दो और दो से ज़्यादा जो लेटर्स होते हैं सेम टाइप के, सेम टाइप ऑफ बॉडी के, उनको क्या कहते हैं? लिगेटर कहते हैं, सेनरिफ कहते हैं, इंडेंटेशन कहते हैं या फाइलेट कहते हैं। तो ध्यान रखना है दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो ए है वो ligature is the right answer होगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number 11। Question number 11 कह रहा है कि name the recommended file format to save art vector image. तो कौन सी रिकमेंडेड फाइल है जो वेक्टर इमेज को या आर्ट इमेज को सेव करती है? PDF है, RGB है, EPS है या CMYK। CMYK के बारे में आप बता सकते हैं, CMYK का फुल फॉर्म बता सकते हैं, तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में CMYK का फुल फॉर्म बताइएगा, cyan, magenta and Y and K का। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर ऑप्शंस जो है 11 का option number D is the right answer होगा, EPS। और EPS का भी फुल फॉर्म आपको मैंने कराया है, तो इसको भी आप बताइएगा दोस्तों। और book binding के जो भी कैंडिडेट्स हैं उनको अगर ऐसा लग रहा है कि उनको एब्रेशन फॉर्म्स चाहिए और दूसरा एब्रेशन फॉर्म्स के वीडियो चाहिए तो वो आपको मिल जाएंगे मेरे चैनल पे, वहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। जितने भी शॉर्ट फॉर्म के क्वेश्चंस हैं, जैसे EPS है, RGB है या आपका रेड ग्रीन ब्लू PDF का है ना, CMYK का, EPS का, ये सारे के सारे आपके जो फॉर्मेट्स हैं, ये छोटे छोटे फॉर्मेट्स या आपको बोलें कि एब्रेशन लेटर्स हैं, इनके फुल फॉर्म आपको मेरे चैनल्स के वीडियोस पे मिल जाएंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो मिस मत करिएगा, वहाँ से सारी वीडियोस देखिए। दोस्तों देखिए, अगर आपको सफलता पानी है ना तो उसका एक ही रास्ता है, वो है कड़ी मेहनत। उसके बिना कुछ नहीं होता है। कोई सिंपल ट्रिक नहीं है, कोई जुगाड़ नहीं होता है कि आपने एक दिन में पढ़ लिया और दूसरे दिन आपको सब आ जाएगा। इसलिए मेहनत ही आपको आगे बढ़ा सकती है। या देखिए, hard work the key of success बोलते हैं, hard work the key of success. तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, मेहनत करने से मत चूकिएगा, हार्ड वर्क करने से मत चूकिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, कह रहा है name the printing method in which the dry ink is used. कह रहा है कौन सा प्रिंटिंग मेथड है जिसमें ड्राई इंक यूज की जाती है? ऑफसेट है, ग्रेव्योर है, स्क्रीन है या इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। देखिए स्क्रीन प्रिंटिंग में आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर तो ड्राई इंक बिल्कुल यूज नहीं होगी। अभी तीन है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स प्रिंटिंग, ऑफसेट और ग्रेव्योर। तो ग्रेव्योर में भी आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर भी मोस्टली ड्राई इंक वगैरह यूज नहीं करते हैं, ऑफसेट में भी नहीं करते हैं, तो हम यूज करते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स प्रिंटिंग में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, pre sensitized plate coating material are. Pre sensitized plate coating material कौन सा होता है? डाइजो है, एल्ब्यूमेन है, या सिल्वर है, या गम अरेबिक है। तो यहाँ पर option number A is the right answer होगा, डाइजो। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। देखिए बहुत सारे कैंडिडेट्स का अभी मेरे पास में मैसेज आया कि उन्हें हिंदी में भी वीडियोस चाहिए। तो देखिए दोस्तों, अगर मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में बनाने की कोशिश करूंगा तो मेरे पास उतना टाइम नहीं रहेगा कि मैं आपके लिए दोनों वीडियो अवेल कर पाऊँ, इसलिए थोड़ा सा मेहनत से मत डरिए, इंग्लिश से मत डरिए। इंग्लिश बहुत सिंपल होती है, अगर आपने वीडियोस को सही से समझा, सही से देखा तो आपको यहीं क्लियर हो जाएगा। मैं मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस को हिंदी में बताने की कोशिश करता हूँ, जिससे आपका हिंदी के जो स्टूडेंट्स हैं उनको दिक्कत ना आए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर बोला है internal curve between the serif and main stroke is a type. कौन सा होता है इंटरनल कर्व, किसके पास में? सेनरिफ। देखिए सेनरिफ की जब बात कर रहा हूँ, सेन सेरिफ, तो ये टेक्स्ट फॉन्ट होता है, ये आप याद रखना। ये मैंने क्वेश्चंस भी कराए हैं कि सेन सेरिफ क्या होता है, ये टेक्स्ट फॉन्ट होता है। उसके साथ साथ देखिए 14 क्वेश्चंस का ये है फाइलेट, ये किस तरीके का कर्व होता है, ये होता है फाइलेट कर्व। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 15। Question number 15 कह रहा है name of the tool use to view dot in a photograph. Photographs में जो डॉट्स होते हैं उस टूल के जो टूल यूज करते हैं डॉट्स को देखने के लिए वो कौन सा होता है? माइक्रोस्कोप, लाइनिंग टेस्टर, डेंसिटोमीटर या स्लर गेस। तो ध्यान रखना दोस्तों, जो फोटोग्राफ्स में डॉट्स होते हैं ये क्वेश्चंस भी आपसे पूछा गया है बीएनपी के एग्जाम में। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर ध्यान रखना ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपका प्रीवियस क्वेश्चन है जो बीएनपी के एग्जाम में भी पूछा गया है। तो ये होता है लिनन टेस्टर। ठीक है दोस्तों, ये होता है option C is right answer होगा, लिनन टेस्टर। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका 16। देखिए यहाँ पर एब्रिविएशन फॉर्म्स आपको बता दी गई हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। यूसीआर का स्टैंड फॉर, यूसीआर का फुल फॉर्म क्या है? UV characterise recognition, under control remover, grey correction या बिट मैप। तो देखिए दोस्तों यूसीआर अंडर कलर रिमूवल। ठीक है दोस्तों, option B is the right answer. Next question चलते हैं, question number 17, device used to convert digital signal into analogue signal. कौन सी डिवाइस कन्वर्ट करती है डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में? देखिए डिजिटल और एनालॉग के बीच में अगर आपको कंफ्यूजन हो तो ध्यान रखना है दोस्तों, डिजिटल सिग्नल 0 1 वगैरह होते हैं, एनालॉग के सिग्नल्स दूसरे तरीके से होते हैं। तो देखिए यहाँ पर कह रहा है कि मदरबोर्ड करता है, रडार करता है, सीपीयू करता है या मॉडेम करता है। तो ध्यान रखना है दोस्तों, यहाँ पर जो मॉडेम है वो चेंज करता है डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Carbonless copy paper is known as, carbonless copy paper is known as, carbonless copy paper को और क्या बोलते हैं? ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी होगा, ऑटो कॉपिंग पेपर। देखिए दोस्तों, जितनी मेहनत मैं कर रहा हूँ, अगर आप उसका 50% भी कर लेंगे ना तो आपका एग्ज़ाम बहुत ही ईजी वे में निकल जाएगा। तो आप मेहनत से मत डरिए, पूरे वीडियोस को पूरा देखिए। अगर आप पूरा देखेंगे तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चंस भी छप जाएंगे। ठीक है, name the device use for calibrate और to determine actual exposure time during plate exposing. तो ऑप्शन ए है sensitive guide, calibration guide, printing down frame या साइड गाइड। तो ध्यान रखना दोस्तों, ये 19 का option number A is the right answer होगा, सेंसिटिविटी गाइड। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, Question number 20, name the image carrier in letter press. Image carrier जो होता है लेटर प्रेस में उसको क्या नाम होता है? टाइप होता है, सिलेंडर होता है, प्लेट होता है या ड्रम होता है। तो ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ पर type is a name of image carrier. ठीक है, 21 क्वेश्चन है, reverse of letter press. Letter press का जस्ट अपोजिट क्या होता है, है ना, रिवर्स कौन सी प्रेस होती है उसको बोल रहा है। ये क्वेश्चन में आपसे पूछा कि reverse of letter press, letter press का जस्ट अपोजिट क्या है। तो ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ पर लेटर प्रेस का इंटेग्लो प्रिंटिंग जो होती है वो रिवर्स होती है। ठीक है दोस्तों, ग्रेव्योर प्रिंटिंग को भी इंटेग्लो प्रिंटिंग बोलते हैं। Laser printer produce image by using, तो लेज़र प्रिंटर जो होता है इमेज को प्रोड्यूस करता है, बनाता है, रिप्रोड्यूस करता है, ड्रम को यूज करता है, इंक को यूज करता है, टोनो को या PMT को। तो ध्यान रखना है दोस्तों, यहाँ पर टोनर यूज करता है laser printer, reproduce image by using toner. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number 22। Question number 22 कह रहा है कि name the program help to diagnose problem with the DTP direct to pictures, है ना, document on the post script files, pre filing software, illustration software या ट्रैपिंग सॉफ्टवेयर या वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर। तो ध्यान रखना है दोस्तों, यहाँ पर option number A is the right answer होगा, pre fighting software. Next question चलते हैं, question number 24। Question number 24 कह रहा है the universally accepted method for specifying and mixing colour. अभी देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि कौन सा यूनिवर्सल मेथड है या जो एक्सेप्ट करता है, स्पेसिफाई करता है मिक्सिंग कलर को। तो देखिए दोस्तों, मैंने आपको भी बहुत बार बताया है कि जो आपका कलर मैचिंग सिस्टम या पेंटोन मैचिंग सिस्टम है या RGB है या फिर CMYK, इसमें सबसे ज़्यादा यूनिवर्सल एक्सेप्टेड जो आपका मेथड है वो पेंटोन मैचिंग सिस्टम है। ठीक है दोस्तों, 24 का option number B is the right answer होगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 25। 25 क्वेश्चन कह रहा a leaf contain only a green pigment is illuminate with monochromatic red light, the leaf will appear to be. तो कह रहा है कि लीफ जो है अगर ग्रीन पिगमेंट इल्यूमिनेट करेगी तो in a with monochromatic red light के, तो लीफ का जो दिखेगी अपेयर्स होगी वो किस कलर में होगी, green, black, red and blue. तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि मोनोक्रोमेटिक रेड और ग्रीन को मिक्स करके क्या बन रहा है, क्या अपेयर हो रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों option number C is the right answer होगा, जी और आर को मिलाएंगे ब्लैक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, कलर कोडिंग अगर आपने नहीं पढ़ी हो तो आप पढ़ सकते हैं, मैंने वीडियोस डाले हुए हैं कलर मिक्सिंग पे, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं ये पेपर आपका book binding के लिए। ठीक है दोस्तों, ये है caustic screening is otherwise known as. देखिए अभी आपको मैंने बताया था, ये क्वेश्चन दोबारा पूछ लिया गया है कि FM इसका होगा FM screening. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1 मेगाबाइट। देखिए ये जितने भी क्वेश्चन होते हैं बिट या बाइट या किलोबाइट है ना, या फिर आपका ये, तो 1 मेगाबाइट में कितने किलोबाइट होते हैं या कितने MB, megabyte का मतलब है MB, MB में KB आएंगे, KB में बाइट आएंगी, बाइट में बिट आएंगी, है ना, इस तरीके से रहता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि 1 मेगाबाइट में कितने KB मतलब किलोबाइट्स आएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों बहुत ही बहुत ही ध्यान से आप पढ़िएगा इस क्वेश्चन को। तो इसका ऑप्शन नंबर जो है B is the right answer होगा, 1000 किलोबाइट आएंगे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, कह रहा है the page style of layout program that appear on every page of multiple publication with automatic page numbering. First है key sheet, master page, index या स्टाइल सीट। तो यहाँ पर दोस्तों ध्यान रखना है कि option number B is the right answer होगा, मास्टर पेज। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है the primary memory of computer that store data permanently जो स्टोर करता है डाटा को वो कहते हैं read only memory, volatile memory, memory card या रैंडम एक्सेस मेमोरी। देखिए रैम ऐसा नहीं करती है, रैम किस काम आती है, आपके जितने सॉफ्टवेयर होते हैं उनको रन कराने के लिए। ठीक है दोस्तों, अभी आप यहाँ पे देखिएगा रीड ओनली मेमोरीज या मेमोरी कार्ड्स, तो यहाँ पर जो दोस्तों रोम होती है, ठीक है दोस्तों, तो और आपका प्राइमरी मेमोरी जो कंप्यूटर के डाटा स्टोर को परमानेंटली स्टोर करती है डाटा को, तो वो होगी रीड ओनली मेमोरी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ध्यान रखिएगा वो ऑप्शंस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the packaging used for electronic component, pharmaceutical tablet और कैप्सूल्स ETC। तो पैकिंग यूज की जाती है, कौन सी पैकिंग यूज की जाती है इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स को, फार्मास्यूटिकल टेबल्स को और कैप्सूल्स को पैक करने के लिए। तो यहाँ पर जो दोस्तों पैकिंग है वो यूज की जाएगी blister packets. Blister packets use किए जाते हैं क्योंकि उस ब्लिस्टर्स का मतलब क्या है कि उसमें थोड़े थोड़े से ऐसे दाने टाइप के आपको पन्नी मिलती होगी दोस्तों, उसमें पैक करते हैं। क्यों पैक करते हैं उसमें? देखिए जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं ये टूट सकते हैं या ख़राब हो सकते हैं। दूसरा क्या है कि फार्मास्यूटिकल टैबलेट्स वगैरह ये सारी की सारी ब्लिस्टर्स पैकेट्स टाइप में कंटेन की जाती हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a series of small holes very close to each other is made so that a position of the sheet of paper may be readily turn away from his operation is known as punching, creasing, stamping या परफोरेटिंग। तो ध्यान रखना है दोस्तों, options number C is the right answer होगा, परफोरेटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 32। देखिए ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, प्रिंटिंग एग्जाम में भी पूछा गया है और यहाँ पर भी आपसे पूछा गया है कि father of printing आपको आंख बंद कर देनी है और जॉन गुटेनबर्ग को लगा देना है। फिर डेंडी रोलर को यूज पूछ रहा है कि वाटरमार्क के लिए होता है, स्टेंसिल के लिए होता है या इंकिंग के लिए होता है या कलरिंग के लिए होता है। तो ध्यान रखना है दोस्तों, वाटरमार्क के लिए यूज करते हैं डेंडी रोलर का। फिर कह रहा है who invented electrostatic printing. अभी आपको मैंने इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिंटिंग के बारे में बोला था कि इसमें ड्राई इंक का यूज होता है। ठीक है दोस्तों, अभी कह रहा है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिंटिंग का इन्वेंशन किसने किया, किसने खोज की है इसकी। तो देखिए दोस्तों, इसका option number B is the right answer होगा, कास्टर कल्सन। कास्टर कल्सन जो है इन्होंने इसकी खोज की है, इन्होंने खोज की है आपके डेंडी। एक मिनट, 34 क्वेश्चंस देखिए, 34 का option number B is the right answer होगा। इन्होंने खोज की है कास्टर कल्सन ने इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिंटिंग की। और आपको मैंने डेंडी रोलर्स के बारे में बताया, वो वाटरमार्क होगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35। 35 क्वेश्चन बोल रहा है industrial intaglio printing is called. Industrial intaglio printing को दूसरे नाम से क्या बोलते हैं? अभी मैंने आपको ऊपर क्वेश्चंस भी बताया था कि आपको अगर इंटेग्लो प्रिंटिंग बोलेंगे कि इसका अदर नेम क्या होता है, उसको बोलते हैं ग्रेव्योर प्रिंटिंग। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है name of birth of John Gutenberg. John Gutenberg का प्लेस क्या था, कहाँ पर वो पैदा हुए थे? ठीक है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है, तो ये है मेंज में उनका जन्म हुआ था। 6 picas is equal to 12 inch, 72 inch, 2 inch या 1 इंच। तो ध्यान रखना है दोस्तों ये option D is equal to 1 inch, 1 inch equal to 6 pica. Next question चलते हैं question number 38। Question number 38 कह रहे हैं number of pixel per linear inch in a scanner is known as resolution, DPI, LPI या हाफ टोन। तो ध्यान रखना है दोस्तों इसका option number C is the right answer होगा, LPI। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है has the ability to change light to electrical signal and it's the most important element of scanner. Scanner का मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स क्या होता है? हेड है, कलर ट्यूब है, PMT है या ड्रम है। तो ध्यान रखना है दोस्तों यहाँ पर option number B is the right answer होगा, PMT। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं question number 40। Question number 40 कह रहा है name of page layout software. Page layout software का नाम क्या होगा? Corel Draw, Microsoft Word, Microsoft Excel या काल्क। तो ध्यान रखना है दोस्तों यहाँ पर option number A is the right answer होगा, कोरल ड्रॉ। और कोरल मोस्टली यूज करते हैं प्रिंटिंग या book binding, ये सारे के सारे ऑपरेशंस में इसी को यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the method by which align four colour half tone screen is referred as tint, grey scale, screen angle या रेजोल्यूशंस। तो options number D is the right answer, screen angle. Portable document format PDF। देखिए मैंने आपको यहाँ बताया कि PDF का फुल फॉर्म क्या होगा। Was developed in by Adobe. तो ये एडोब के द्वारा, एडोब रीडर जो बोलते हैं ना, PDF reader, Adobe PDF reader, तो वो कब हुआ, इन किसके द्वारा किया गया? एडोब के द्वारा, एडोब जी ने डेवलप किया इसको। और दूसरा कब डेवलप हुआ ये ईयर पूछ रहा है। तो ध्यान रखना है दोस्तों इसका option number C is the right answer होगा 1993 में। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है recreation of document for use on the web without altering its original look, PDF publishing, XML publisher, HTML या डाटाबेस। तो ध्यान रखना है दोस्तों 43 option number A is the right answer होगा, PDF publishing. Next question है a printing machine which is printed simultaneously on both side of paper sheet as it passes through the printing unit is known as। देखिए दोनों साइड्स के प्रिंटिंग पेपर्स को प्रेस जो प्रिंट करती है उस प्रिंटिंग मशीन का नाम पूछा है, परफोरेटिंग मशीन्स है, परफेक्ट बाइंडिंग है, परफेक्टिंग प्रेस है या CIC है। तो ध्यान रखना है दोस्तों यहाँ पर option C is the right answer होगा। 45 कह रहा है device for checking multiple sheet in a registration system of a printing press, double sheet detector, side lay, suckers या फ्रंट स्टॉप। फ्रंट स्टॉप। तो ये option number A is the right answer होगा, double sheet detectors. Next question चलते हैं 46। 46 कह रहा है device use for attaching a new web while the printing is going on, shaft, splicer, choppers या टेंसिजनर। तो ध्यान रखना है दोस्तों option number B is the right answer होगा, स्प्लाइसर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, a roller which is free to move up और डाउन, फॉरवर्ड और backward as a press runs in a web, oscillating rollers, dancer roller, doctor rollers, chill rollers. ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर option number B is the right answer होगा, dancer roller. Who is the inventor of lithography? देखिए लिथोग्राफी को के लिए आपको कुछ नहीं सोचना है, एलॉइस सेनेफेल्डर को टिक कर देना है। 48 का option number D is the right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 49। 49 कह रहा है कि name the instrument use to draw parallel lines in a layout table, light table, cursors, T square या रूलर। कह रहा है कि उस इंस्ट्रूमेंट्स का नाम बताइए जो पैरेलल लाइन ड्रॉ करता है लेआउट टेबल्स के। तो option number D is the right answer होगा, टी स्क्वायर। 50 क्वेश्चंस कह रहा है कि small particle of paper tear from the surface of each press sheet and feed back into the inking system cause set off, hiking, strike through या tinning. Options number B is the right answer होगा, hickeys. pH of damping solution, देखिए ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है आपके प्रिंटिंग के एग्जाम में, ये question most of questions important questions है जो आपसे पूछा गया है कि पीएच का डैम्पिंग सॉल्यूशन का पीएच कितना होता है। तो ध्यान रखना है दोस्तों यहाँ पर डैम्पिंग पीएच का जो सॉल्यूशन का पीएच है वो 4.5 से 5.5 होता है, 4.5 टू 5.5 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों, in printing non image area are except ink cause doubling, set off, dot grain या स्कम। तो ध्यान रखना है दोस्तों option D is the right answer होगा। Stencil is used as an image carrier in which type of printing. तो स्टेंसिल एक तरीके से इमेज कैरियर का के लिए यूज की जाती है, वो किस तरीके की प्रिंटिंग में होती है, फ्लेक्सोग्राफी में, स्क्रीन प्रिंटिंग में या लिथोग्राफी में या इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में। तो ध्यान रखना है जो आपकी स्टेंसिल होती है, stencil is second name of या other name of screen printing. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, the inventor of हेलीग्राफी के इन्वेंटर कौन है? जैसे लिथोग्राफी का मैंने आपको एलॉइस जी बताया, वैसे अभी हेलीग्राफी जो होती है उसके इन्वेंटर कौन है, उसके खोजकर्ता कौन है? तो वो है जोसेफ नाइसफोर। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है paper bulk is measured in. Paper bulk को बल्क जो होता है आपका पूरा, वो पेपर्स को किस में मेज़र करते हैं, किस टर्मिनोलॉजी में मेजर करते हैं? जीएसएम में, रीम में, जीएमएस में या आपका पॉइंट में। देखिए यहाँ पे ग्राम्स है, रीम है, पॉइंट्स है या जीएसएम है। तो पेपर बल्क को जो आप मेज़र करते हैं वो करते हैं जीएसएम में, ग्राम स्क्वायर मीटर में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट चलते हैं। Weight of 100 sheet is known, weight of 1000 sheets known as 1 ream, ton, M weight या बेसिस वेट। तो ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ पर एम वेट कहते हैं 1000 सीट्स को। ठीक है दोस्तों, 57 क्वेश्चन कह रहा है कि process of assembling signatures by placing one on another. देखिए सिग्नेचर्स या कोई भी टैग, जैसे ये टैग लगा हुआ है, है ना, तो इसको प्रोसेस करने के लिए, असेंबल करने के लिए placing one to an another place पे उसको क्या बोलते हैं? उस प्रोसेस को गैदरिंग बोलेंगे, पंचिंग बोलेंगे, लेमिनेटिंग बोलेंगे या जॉगिंग बोलेंगे। तो ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, गैदरिंग। ये क्वेश्चंस मैंने पहले भी कवर अप किए हैं, अगर आपने वीडियोस नहीं देखी हैं तो देखिए, बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने book binding के कवर अप कर दिए हैं। मोस्ट ऑफ मैंने आपके लिए 500 क्वेश्चंस को कवर अप कर दिया है, ध्यान से पढ़ लीजिए, उसमें अच्छे बहुत ही अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। 58 क्वेश्चन कह रहा है the popular paper back और pocket book is an example of which type of binding? Case binding, quarter binding, perfect binding या अकाउंट book binding. तो देखिए दोस्तों, ये जो क्वेश्चन नंबर 58 है, इसका option number D is the right answer होगा, परफेक्ट बाइंडिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है 59, टाइप हाइट। टाइप हाइट क्या होती है? 0.561 इंच, 0.918 इंच, 1.9 इंच या 0.98 इंच। तो देखिए दोस्तों, जो टाइप हाइट होती है वो होती है आपकी 0.918 इंच। ठीक है दोस्तों, option B is the right answer होगा। अभी कह रहा है scanner sharpness is measured is a term as, जो स्कैनर की शार्पनेस होती है उसको किस टर्म में मेजर करें, डीपीआई में, रेजोल्यूशंस में, स्क्रीन में या जेपीजी के। जेपीजी का फुल फॉर्म आप बता सकते हैं दोस्तों, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। डीपीआई में मेजर करते हैं। ठीक है दोस्तों, option number C is the right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 61, device use for measuring thickness of blanket. Blankets के थिकनेस को यूज करने के लिए कौन सी डिवाइस का यूज करते हैं ब्लैंकेट्स की थिकनेस को यूज मेजर करने के लिए? तो ध्यान रखना है 61 का option number B is the right answer होगा, सोड्रोमीटर।
सोरेड्यूरोमीटर। ठीक है दोस्तों, option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 62। 62 उस क्वेश्चन का a smeared और doubling image area on the printed sheet is known as tinning, slurring, dubbing या स्कमिंग। तो option number B is the right answer होगा, स्लरिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है lithography is invented in the year. Lithography किस साल में इन्वेंट की गई थी? ये क्वेश्चन बहुत बार बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों, lithography invented in the year, तो ध्यान रखना है दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन दिया है 1798, पर ये ऑप्शंस गलत है, बहुत जगह ऑप्शन दिया पर 1796 में इसका इन्वेंशन किया गया। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना है आपको, यहाँ पर जो इसका है ये ऑप्शन राइट आंसर होगा 1796, 1796। नेक्स्ट क्वेश्चन है 64, pick out the roller which relate to flexography printing process, anilox roller, dancer roller, form roller या डिस्ट्रीब्यूशन रोलर। तो 64 का option number A is the right answer होगा, anilox roller. 65 question, an array of parallel rectangular bars और spaces that together represent as a single data element or characters, particularly symbology, spine, binary spine, bitmap या barcode. Option number C is the right answer होगा, बारकोड। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, name the paper characteristics which contribute to actual colour image for colour work, reflectance, bulk, opacity, flat. तो ध्यान रखना है दोस्तों, 66 का option number A is the right answer होगा, रिफ्लेक्टेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a set of blank pages prepared to show the size shape from the general appearance of the printed piece, samples, finish layout, books, dummy. Of 67 question number का आंसर नंबर है आपका सी, डमी। ठीक है दोस्तों, जो सेट होता है आपका साइज और जनरल अपीयरेंस को करने के लिए, तो उसको बोलते हैं डमी। ये क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम में, बुक बाइंडिंग्स के एग्ज़ाम में बहुत बार पूछे गए हैं, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो मैं आपको करा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, मैं बार बार बता रहा हूँ, पूरी वीडियोस को ध्यान से देखिएगा क्योंकि आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है 68 का, name the roller which touches the plate cylinder and in a offset machine. कह रहा है कि प्लेट सिलेंडर को टच करने वाले रोलर का नाम बताओ। इंकिंग रोलर है या आपका फाउंटेन रोलर है या डॉक्टर रोलर है या फिर आपका फॉर्म रोलर है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर 68 का option number C is the right answer होगा, फॉर्म रोलर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है आपसे। 69 क्वेश्चन है, रिप स्टैंड फॉर। देखिए रास्टर इमेज प्रोसेसिंग, इस राइट आंसर होगा raster image processing. Next question चलते हैं, nip roller is associated with the type of machine. Nip roller जो है वो किसके साथ में लगा होता है, किस टाइप की मशीन के साथ में लगा होता है, यहाँ पूछ रहा है। Nipping press, sheet fed, electrostatic machine या वेब प्रेस। तो ध्यान रखना है दोस्तों यहाँ option number D is the right answer होगा, वेब प्रेस। The perfect, फिर क्वेश्चन कह रहा है कि the perfect binding is known as, perfect binding is known as perforating press, web press, adhesive binding या कॉम्ब बाइंडिंग। तो ध्यान रखना है दोस्तों ये एडहेसिव बाइंडिंग को ही बोलते हैं परफेक्ट बाइंडिंग, ठीक है। एडहेसिव बाइंडिंग का सेकंड नेम परफेक्ट बाइंडिंग या परफेक्ट बाइंडिंग को एडहेसिव बाइंडिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, brochures commonly used for laminating, advertising, screening या बाइंडिंग के। 72 option number B का राइट आंसर होगा एडवर्टाइजिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number 73, wire stitching machines are used for. Wire stitching जो मशीन्स होती हैं वो किसके लिए होती है? एज डेकोरेटिंग के लिए, कटिंग के लिए, इम्बोजिंग के लिए या स्टेपलिंग के लिए। तो ध्यान रखना दोस्तों स्टेपलिंग के लिए यूज की जाती है wire stitching machine. Next question है question number 74। Question number 74 कह रहा है in printing facsimiles stand for. Printing में जो आपका फैक्सिमिल्स वगैरह हैं वो स्टैंड करती हैं, उसको क्या बोलते हैं? जेरोक्स बोलते हैं, फैक्स बोलते हैं, प्रिंटेड कॉपी बोलते हैं, परफेक्ट कॉपी बोलते हैं। तो इसका ऑप्शन डी होगा परफेक्ट कॉपी। नेक्स्ट है latent image. Latent image hidden image, remove image, printed image या transparent image. Option number A is the right answer होगा हिडन इमेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 76, the material in which the image is printed commonly known as bulk, paper, sheet, substrates या आपका होगा बल्क या पेपर या सीट या substrates. 76 option number C is the right answer होगा सबस्ट्रेट्स। 77 क्वेश्चन है रेंडरिंग मीन्स। रेंडरिंग मीन्स होता है कॉपिंग, डबलिंग, कवर, कन्वर्टिंग या स्क्रीनिंग। ध्यान रखना है दोस्तों यहाँ पर option C is the right answer होगा रेंडरिंग मीन्स स्क्रीनिंग। ये सारे क्वेश्चंस मैंने पहले भी कराए हैं, अगर आपने अभी तक वीडियोस नहीं देखे हैं तो देख लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैंने आपके लिए पहले भी कवर किए हैं और यहाँ पर भी आपको इस वीडियोस में कवर हो रहे हैं या इस पेपर्स में आपसे पूछे गए हैं। ध्यान रखना, spectrophotometer is device used For measuring. Spectrometer जो डिवाइस है उसका यूज करते हैं किसके लिए? प्रिंट स्पीड के लिए, एक्सपोजर टाइम के लिए, कलर वैल्यूज़ के लिए या डेंसिटी के लिए। तो ध्यान रखना है दोस्तों, कलर वैल्यूज़ के लिए यूज किया जाता है spectrophotometer. Name of the property of substance to flow, property of substance to flow, solid, liquid, viscosity या रेजिस्टेंस। तो ये प्रॉपर्टी इसको बोलते हैं विस्कोसिटी, फ्लो की विस्कोसिटी प्रॉपर्टी जो होती है सब्सटेंस टू ऑफ फ्लो उसको बोलते हैं विस्कोसिटी। 80 क्वेश्चन है, method to find out the number of pages in the printed copy for a given manuscripts, casting in, casting on, casting out या कास्टिंग ऑफ। 80 का option number C is right answer होगा, कास्टिंग ऑफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 81। Question number 81 कह रहा है कि the present defence minister of India. देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन थोड़ा सा आउट ऑफ सिलेबस है, इसलिए यह क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जा सकता है। देखिए in God we trust in the national motto, ये किस नेशनल मोटो है या नेशनल लोगो है या सॉरी मोटो है किस देश का? In God we trust. ध्यान रखना है दोस्तों, इसका option number C is right answer होगा, अमेरिका का। पर ये क्वेश्चंस तो आपसे डेफिनेटली नहीं पूछा जाएगा। आपके जो टोटल क्वेश्चन ये 80 क्वेश्चंस ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है book binding से, तो इसको ध्यान से पूरे वीडियोस को पढ़िएगा। पीडीएफ आपको मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, टेलीग्राम आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, वहाँ से आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं और आपको पीडीएफ ईजिली मिल जाएगी। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ चैनल्स को लाइक करें। देखिए दोस्तों आप वीडियोस तो देख रहे हैं पर चैनल को लाइक करना शायद भूल जाते हैं, इसलिए वीडियोस को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.